अगर आपकी लाइफ में कोई ऐसा पर्सन है जिसके फ़ोन में आपका नंबर ब्लॉक है, आप हर तरह से कोशिश करके थक चुके हैं, लेकिन जैसे ही आपकी आवाज़ सुनता है वो पर्सन, वैसे ही नया नंबर भी ब्लॉक कर देता है। लेकिन फिर भी आपके मन में कहीं ना कहीं ये विश्वास है कि आज भी वो लौट सकता है लाइफ में, वो उतना ही प्यार करता है। लेकिन एक डाउट भी है कि क्या वो आपको मिस करता है, क्योंकि वो तो जब भी आपकी आवाज़ सुनता है आपका फ़ोन कट कर देता है। अगर बात भी होती है तो सारा दोष आप ही को देता है, देता है, देती है, जो भी हो। क्योंकि मैं भी फीमेल हूँ इसलिए मैं इस तरह से बात कर रही हूँ, अदरवाइज़ आप चाहे मेल हैं फीमेल हैं, आपके लिए सेम ही मैसेज हो सकता है और सेम एनर्जी मैच कर सकती है कि अगर आपके साथ भी ऐसा हो रहा है तो समझ लीजिए कि वो पर्सन आपको याद कर रहा है। जी हाँ, आज की वीडियो में यही जानने वाले हैं और ये भी जानने वाले हैं कि अब आपको क्या करना चाहिए, क्योंकि इस टॉपिक पर बहुत सारी वीडियोस हो चुकी हैं, लेकिन आप लोगों के कमेंट्स अभी भी नहीं रुकते हैं। हर वीडियो में एक नया कमेंट ज़रूर होता है कि दी और वीडियो और वीडियो। और हाँ, सबसे ज़्यादा मुझे मोटिवेट एक कमेंट करता है कि काश ये वीडियो मुझे पहले मिली होती तो मेरी लाइफ चेंज हो गई होती। इसलिए इस टॉपिक पे चाहे कितनी भी वीडियो मैं ला चुकी हूँ, मैं कोशिश करूँगी कि हमेशा इस टॉपिक पे वीडियो आती रहे ताकि आप लोग मेरी वीडियो से मोटिवेट होके अपनी लाइफ में आगे बढ़ पाएँ। तो शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। अगर आप जानना चाहते हैं कि जो पर्सन आपको ब्लॉक कर चुका है या फिर कुछ डिस्टेंस पे है, आपको हमेशा शक बना रहता है कि पता नहीं वो मुझे मेरे जितना मिस करता है कि नहीं, तो भी ये वीडियो आपके लिए है। वीडियो में इन तक बने रहिएगा। शुरू करते हैं इस वीडियो को। Hello and hi to all my beautiful people, कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी बहुत अच्छे हैं, खुश हैं, पॉजिटिव हैं, खुद का ध्यान रख रहे हैं एंड सबसे इम्पोर्टेंट कि आप सभी बहुत ज़्यादा हेल्दी हैं और अपनी अपनी सोल पर्पस की ओर आगे बढ़ रहे हैं। आज की ये वीडियो बहुत खास होने वाली है। अगर आपको इस तरह की वीडियो देखना बहुत पसंद है तो फ्यूचर में इस तरह की बहुत सारी वीडियो आती रहेंगी, इसलिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। बगल में बेल आइकन है जिसे ऑल पर प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा, ताकि जब भी मैं इस चैनल पर कोई भी अपडेट दूं या नई वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले जाए। और बता दूं कि मैं हर न्यू मून, फुल मून या फिर किसी भी ऑस्पिशियस डे को, पोर्टल वाले दिन को लाइव ज़रूर आती हूँ। और क्योंकि आप सभी को पसंद है मॉर्निंग का लाइव आना, इसलिए मैं कोशिश करती हूँ कि 8 बजे मॉर्निंग में लाइव आ जाऊँ। तो इस बार भी न्यू मून को 8 बजे मैं लाइव आ रही हूँ, आप सभी तैयार रहिएगा।
और अगर आप चाहते हैं कि आपकी लाइफ में हर तरफ से पॉजिटिविटी आए, आपकी ज़िंदगी से जो भी समस्या है वो दूर चली जाए, आपकी हीलिंग हो, आप जीवन में आगे बढ़ पाएँ, आपको जॉब की नीड है वो मिले, प्यार की नीड है वो मिले, या फिर आपकी हेल्थ सही नहीं रहती वो सही रहे, तो आपको एंजल थेरेपी ज़रूर करना चाहिए। और अगर इसके बारे में जानना है तो मेरी इंस्टाग्राम आईडी है skywings222, वहाँ फॉलो कीजिए और इसका डिटेल लीजिए और आज अभी जल्दी से ज्वाइन कीजिए। बहुत सारे लोगों की ज़िंदगी बदल रही है। अब जानते हैं उन संकेतों के बारे में। अगर कोई पर्सन बहुत दूर है आपसे और आप उसे रात दिन याद करते हैं, भले ही आपकी बात होती है लेकिन आपको डाउट होता है कि वो पर्सन तो हमेशा यही जताता है कि मैं काम में व्यस्त हूँ, तो क्या वो भी आपको याद करता है? और करता है तो कितना याद करता है, क्या आप ही के जितना याद करता है? तो ये आप बिल्कुल जान सकते हैं, चाहे आप कितने भी डिस्टेंस पे हैं या फिर उस पर्सन ने ब्लॉक भी कर रखा है। तो पहले हम जान लेते हैं उस पर्सन के बारे में जो आपसे बात तो कर रहा है लेकिन आपको तसल्ली नहीं मिल रही कि ये पर्सन मुझे मेरे जितना मिस करता है कि नहीं। तो चाहे वो फ़ोन करे चाहे फ़ोन ना करे, अगर आपके माइंड में वही पर्सन चलते रहता है तो डेफिनेटली या तो वो आपको मिस कर रहा है इस वजह से आपके ऊपर उसका असर हो रहा है, या फिर आप मिस कर रहे हैं ना तो ये एनर्जी भी उसके पास पहुंच रही है और ना चाह के भी वो पर्सन आप ही के जितना मिस करेगा। जी हाँ, इतना मिस करेगा कि उसका सिर दर्द होने लगेगा। और ये बहुत लोगों ने कहा है कि बिल्कुल सच है। जब फ़ोन आता है और दोनों अपनी फीलिंग शेयर करते हैं तो पता चलता है कि दोनों का सिर दुख रहा है एक दूसरे को मिस कर करके। तो अगर आपके साथ भी ऐसा होता है ना तो ये मत समझिएगा कि मेरा पर्सन मुझसे झूठ बोल रहा है, मैंने कह दिया इसलिए बोल रहा है। नहीं डियर, वो भी आपको उतना ही मिस कर रहे थे। लेकिन हम बात करें उनकी जिन्होंने आपको ब्लॉक कर रखा है। आप हर तरह से कोशिश कर रहे हो, सामने वाला कोई रिस्पॉन्स नहीं दे रहा है, बल्कि जब भी मौका मिले आपको उल्टा सीधा बोलता है, गालियां देता है, और फिर भी आप उसके पीछे हो। आपको लग रहा है कि आज के डेट में भी लौट के आ जाए तो मैं सब कुछ भूल के आगे बढ़ूंगी या बढ़ूंगा। आप एक बात बताओ, एक दिन, दो दिन, चार दिन, वन वीक, इससे ज़्यादा कोई रह सकता है अगर आपसे प्यार करेगा तो? नहीं ना, नहीं रह सकता। अगर उसके साइड भी आप ही की जितनी फीलिंग है, प्यार है तो। अगर इतने टाइम से कोई ब्लॉक करके रखा है, आपकी आवाज़ सुन के काट देता है फ़ोन, या फिर आपके मैसेज का जवाब नहीं देता, उल्टा आपको मैसेज करता भी नहीं है, तो फिर आपको लगता है कि ये पर्सन लौट के आए मेरी लाइफ में और सब कुछ अच्छा हो जाए, मैं सब कुछ भूल के आगे बढ़ूं।
डियर, उसकी लाइफ में कोई और है, ये बात आपको एक्सेप्ट करनी पड़ेगी, क्योंकि ऐसे कोई रिलेशनशिप में आके भूल ही नहीं पाता है। ये psychologyfacts है, नहीं भूल पाएगा। और अगर भूल रहा है, ब्लॉक कर चुका है और फिर भी खुश है, तो समझ लो कि आपके और उनके बीच कोई और है और वो वहाँ पे खुश हैं। अब यहाँ बात करें कि क्या वो आपको मिस करता है, क्योंकि आप तो रात दिन उसे मिस कर रहे हैं। जी हाँ, मिस करता है। क्योंकि कई बार क्या होता है ना, लोग अपने अट्रैक्शन की वजह से खुद को कंट्रोल नहीं कर पाते हैं और दूसरे के साथ रिलेशनशिप में चले जाते हैं। अब क्योंकि वो चले गए हैं, आपकी नज़र में भी बुरे बन चुके हैं और जिसके साथ वो हैं उनकी नज़र में बुरे ना बन जाएं, इसलिए वो उस रिश्ते को निभा रहे होते हैं और आपको ज़बरदस्ती ब्लॉक करते हैं, जबकि उनका माइंड, उनकी सोल, उनकी फीलिंग्स, उस उनका हार्ट बार-बार उनसे यही कहता है कि आप जिसे छोड़ के आए हो वो आपके लिए बेस्ट था। और इस वजह से वो आपको मन ही मन बहुत मिस करते हैं, लेकिन अब उनकी मजबूरी हो जाती है कि वो आपसे बता नहीं सकते। क्या बताएंगे वो? ये कि उन्होंने आपको छोड़ के, आपके विश्वास को तोड़ के, आपके साथ चीट करके किसी और के साथ वफादारी निभाई। क्या वो कह पाएंगे कि उन्होंने आपको कितना हर्ट किया? क्या वो कह पाएंगे कि उन्होंने आपके हर वादे को तोड़ा? क्या वो कह पाएंगे कि वो आपके विश्वास के लायक नहीं है? ये सब कुछ वो नहीं कह पाएंगे, क्योंकि इसमें उनका सेल्फ रिस्पेक्ट आपके सामने बिल्कुल डाउन हो जाएगा। उन्हें पता है कि उसके बाद आपकी नज़र में वो बुरी तरह से गिर जाएंगे। ऐसे तो आप शक में हो, लेकिन जब वो खुद से कंफर्म करेंगे तो आप समझोगे ना कि ये पर्सन तो मैं डिज़र्व नहीं करती या नहीं करता, क्योंकि मुझे बेस्ट चाहिए, मैं ऐसे लोगों के लिए नहीं बना या नहीं बनी। तो अगर आप इतना सुनने के बाद भी उनके साथ रहना चाहते हैं तो ये आपकी बेवकूफ़ी है। अगर आप लाइफ में आगे बढ़ जाएं तो आपसे अच्छा डिसीजन मेकर कोई हो नहीं सकता, क्योंकि एक बार किसी को माफ़ करके आगे बढ़ जाना तो समझदारी है, लेकिन माफ़ करके और फिर से उसी गलती को दोहराना बेवकूफ़ी है। अब इसके बाद आपके साथ चीट हो, धोखा हो, कुछ भी बुरा हो तो उसके ज़िम्मेदार आप होंगे, क्योंकि एक बार आपको चेतावनी दी जाती है यूनिवर्स की तरफ से कि आपको कैसे लोगों के ऊपर ट्रस्ट करना चाहिए। बात मैं कर रही थी कि वो पर्सन याद करता है कि नहीं, बिल्कुल याद करता है, लेकिन यहाँ पे आपको सोचना है, क्या आप ऐसी यादें चाहते हैं कि ऐसे लोग आपको याद करें?
मैं कहूँगी कि ऐसे लोग ना ही याद करें तो अच्छा रहेगा। आपको रोने की, गिड़गिड़ाने की, सामने से फ़ोन करने की, मैसेज करने की कोई ज़रूरत नहीं है। बहुत सारी ऐसी वीडियो मैंने बनाई और उसमें मैंने कहा कि अगर आपकी लाइफ में सिचुएशन नॉर्मल है तो आप सामने से फ़ोन कर सकते हैं, अगर एक फ़ोन से रिश्ता सुधर सकता है तो। लेकिन जब बार-बार आपको हेट मिल रहा है सामने से तो फिर क्यों फ़ोन करना? मैं उन लोगों को फ़ोन करने के लिए बोलती हूँ जिनकी लाइफ में इतनी बुरी कंडीशन नहीं है। छोटे-मोटे लड़ाई झगड़े सबकी लाइफ में होते हैं, सबके रिश्ते में होते हैं। ये चीज़ आपको समझना होगा। हर मैसेज हर किसी के लिए नहीं होता है कि आपको गालियां मिल रही हैं, भाई दीदी आपने कहा था कि फ़ोन कर लेना तो मैंने तो ट्राई कर लिया, क्यों किया? आपकी लाइफ की सिचुएशन अलग है, आपको नहीं करना है। तो हर कोई एक ही बात सुन के और डिसीजन ले ले, ये सही चीज़ नहीं है। हाँ, मैंने कहा था, बहुत लोगों की शिकायतें भी आ रही थी, दीदी मेरा तो फ़ोन कट हो जा रहा है, आप बोल रहे हो कॉल करने के लिए। मैंने आपको नहीं बोला था डियर, मैंने सिर्फ उन लोगों को बोला था जो नॉर्मल रिलेशनशिप में है, जिनका रिलेशनशिप ऐसा है कि हाँ वो फ़ोन करें तो उनको सामने से हेट ना मिले, ठीक है। तो अगर किसी का भी नाम बार-बार सामने आना या उसके फेवरेट चीज़ें आपके सामने आना, उसका नंबर बार-बार दिखना, ये सारे संकेत है कि वो पर्सन आपको मिस कर रहा है आपसे भी ज़्यादा। लेकिन आपको ये देखना है कि आपकी लाइफ की सिचुएशन कैसी है। क्या वो पर्सन अभी नॉर्मल है? ऐसा है कि वो सिर्फ आपसे झगड़े करके और आपको ब्लॉक कर रखा है, आपके बिना ना खा रहा है, ना पी रहा है, ना उसका मन लग रहा है, किसी ना किसी के थ्रू जाने की कोशिश कर रहा है कि क्या आपके साथ भी ऐसा है। अगर ऐसा कोई पर्सन है तो आप उसके लिए कुछ भी कर सकते हो। कॉल करो, मनाओ, बातें करो। हाँ वो आपको मिस कर रहा है, ये भी जानना चाहिए आपको, लेकिन लाइफ में ऐसा कुछ भी नहीं है, सब कुछ विपरीत है। तो आपको अपने सेल्फ रिस्पेक्ट का खुद ध्यान रखना होगा, सेल्फ लव करना होगा। किसी और से प्यार क्यों मांगना? हमारे अंदर तो पूरा ब्रह्मांड है और जब आप इस ब्रह्मांड से प्यार करना शुरू करते हैं, रिस्पेक्ट देना शुरू करते हैं, तो पूरी दुनिया भर भर के आपको प्यार करने लगती है, भर भर के लोग आपका रिस्पेक्ट करने लगते हैं। तो कीजिए ना खुद से प्यार, क्यों किसी और के पीछे भागना? कोई छोड़ के जा रहा है तो आप अपने टाइम को वेस्ट मत कीजिए। समझिए कि यूनिवर्स का संकेत है कि आपको लाइफ में कुछ करना है, इसलिए जो समय मिला है, जो मौका मिला है, उसका फायदा उठाइए। उस समय में अच्छी-अच्छी किताबें पढ़िए जिससे आपका नॉलेज गेन हो। उस समय में कुछ सीखिए, अपने अंदर इतनी कलाएं भर दीजिए कि अगर आप कहीं खड़े हो जाएं तो लोग सीखने के लिए लाइन में खड़े हो जाएं।
जब आप इस एनर्जी में आएंगे तो जो भी पर्सन होगा आपको छोड़ के जाने वाला, वो दौड़ के आएगा आपकी लाइफ में, और उस वक्त पूरी तरह से आपकी मर्जी होगी एक्सेप्ट करना या ना करना। उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई हो। अगर पसंद आई है तो इसे इतना शेयर कीजिए कि उन लोगों तक पहुंचे जो ऐसे रिलेशनशिप के लिए अपना कीमती टाइम बर्बाद कर रहे हैं। इस तरह की वीडियो के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और ऐसी एनर्जी से बाहर निकलने के लिए एंजल थेरेपी कोर्स जल्दी से ज्वाइन कीजिए। खुद का ध्यान रखिए क्योंकि आपका ध्यान रखने के लिए कोई और नहीं आएगा। खुद से प्यार कीजिए क्योंकि जब तक खुद से प्यार नहीं करेंगे कोई और भी प्यार नहीं करेगा। तो हमेशा पॉजिटिव रहिए, आगे बढ़ते रहिए। Always blessings. बाय।